तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप न्यूज़ीलैंड, ऑस्ट्रेलिया या किसी यूरोपियन कंट्री में टैक्सी चलाते हैं तो कितने पैसे आप कमा लेते हैं एवरेज, और साथ ही साथ में बात करेंगे कि क्या आप इंडियन लाइसेंस पे टैक्सी चला सकते हैं या फिर कौन सी रिक्वायरमेंट है टैक्सी चलाने के लिए। क्योंकि मैं अभी टैक्सी में ही बैठा हूँ और मैं भी ना जब से मैंने यूट्यूब की वीडियो शुरू की है तो जॉब छोड़ दी है, अभी पार्ट टाइम कभी कभार टैक्सी चला लेता हूँ। उसके लिए जो भी मेरी इंफॉर्मेशन है मेरे पास वो मैं आज इस वीडियो में शेयर करूँगा। बाहर हो रहा है सनसेट, तो गाड़ी में बैठने की बजाय ना उधर चलते हैं, वहाँ बहुत ही सुंदर सा ब्रिज बना हुआ है और बैठने की जगह भी है। तो सामने वहाँ पे चलकर बात करते हैं और कुदरत का भी आनंद लेते हैं। तो ये मेरी गाड़ी है जो मैं टैक्सी चलाता हूँ, ये हाइब्रिड गाड़ी है, टोयोटा प्रियस इसका मॉडल है। तो काफ़ी किफ़ायती गाड़ी है ये, क्योंकि ये जब 50 के जोन में होती है तो बैटरी से चलती है, अगर 100 के जोन में जाते हैं तभी गैस यूज़ करती है, तेल पेट्रोल पे है, पेट्रोल यूज़ करती है। तो एवरेज जो इसकी है एक लीटर में मिलाकर टोटल 25 से 26 किलोमीटर की आ जाती है और काफ़ी रिलायबल भी है क्योंकि टोयोटा की गाड़ी है, तो मोस्टली टैक्सीज आपको यही गाड़ी मिलेंगी। तो ये देखिए ऐसा है माहौल जहाँ पे बैठकर हम बात करने वाले हैं। वो सामने सूरज की जो लाली आपको दिखाई दे जाएगी और ये लकड़ी का ब्रिज बना हुआ है, वहाँ पे जाके ना एक बेंच लगा हुआ है, वहाँ पे बैठ के बात करते हैं। वैसे तो न्यूज़ीलैंड में अभी गर्मी का मौसम है, लेकिन ना कभी-कभी ठंड हो जाती है। दो तीन दिन से काफ़ी टेम्परेचर गिरा हुआ है, मैंने टी शर्ट ही डाली हुई है, मुझे लग रही है ठंड। कोई बात नहीं, आज का वीडियो तो हम बना के ही जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप इंडिया के लाइसेंस पे न्यूज़ीलैंड में आकर टैक्सी चला सकेंगे तो आप नहीं चला सकते, क्योंकि कुछ कंट्रियां हैं जिनको एग्जेम्पशन मिली हुई है, इंडिया उस लिस्ट में नहीं है। न्यूज़ीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, चाहे वो इंग्लैंड है। मैंने काफ़ी रूल्स पढ़े हैं इस वीडियो को बनाने से पहले। आप एक साल के लिए इंडियन लाइसेंस पे जो नॉर्मल गाड़ी है ड्राइव कर सकते हैं, लेकिन अगर टैक्सी आपको चलानी है तो उसके लिए आपको यहाँ का लोकल जो आ, जो भी लाइसेंस है, जिस भी कंट्री में आप रहते हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो, इंग्लैंड हो, न्यूज़ीलैंड हो, तो आपको अपना लाइसेंस कन्वर्ट करना पड़ेगा। न्यूज़ीलैंड में अगर आपने अपना इंडियन लाइसेंस न्यूज़ीलैंड में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए आपको पहले थ्योरी टेस्ट देना होगा, उसके बाद ये प्रैक्टिकल टेस्ट लेंगे। पहले आप एक साल अगर नहीं टैक्सी चलानी है तो एक साल अपने इंडियन लाइसेंस पे यहाँ पे आके आप गाड़ी चला सकते हैं। हमारे इंडिया में क्या होता है, ज़्यादातर लोग जो है ना टैक्सी अगर चलानी है तो नॉर्मल लाइसेंस पे ही चलाने लग जाते हैं, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, चाहे लीगली रिक्वायरमेंट्स भी हैं, लेकिन यहाँ पे आपको सारी लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं फॉलो करनी ही पड़ेंगी। सबसे पहले तो जब आप टैक्सी का लाइसेंस कन्वर्ट करेंगे, एक साल के लिए बनता है या पाँच साल के लिए बनता है। मैंने पाँच साल का बनाया है, तो पाँच साल में एक बार आपको आपकी आंखें चेक करानी होंगी और आ, साथ ही साथ में जो आपका यहाँ पे डॉक्टर होता है, आपको एक डॉक्टर चूज़ करना होता है जब भी आप दूसरी कंट्री में आते हैं। एक ही डॉक्टर रहता है आपका, एक ही कंपनी रहती है जो भी डॉक्टर वाली होती है। अगर डॉक्टर छोड़ के भी चला जाता है उस कंपनी में जो दूसरा डॉक्टर आता है वो आपका डॉक्टर हो जाता है। उनके पास आपकी सारी मेडिकल हिस्ट्री रहती है तो वो आपको चेक करेगा। उनके पास मेडिकल हिस्ट्री तो रहती ही है, अगर नहीं है, नए हैं आप, तो आपका पूरा बॉडी जो है चेकअप प्रॉपरली तो नहीं, इमिग्रेशन वाला है जो मेडिकल नहीं होता, जो नॉर्मल मेडिकल होता है कि आप दिमागी तौर पर तो ठीक हैं, आपके कोई क्रिमिनल कन्विक्शन, वो मैं बाद में बताऊंगा। ये तो डॉक्टर की बात कर रहे हैं कि आप पूरी तरह फिट हैं, टैक्सी चला सकते हैं, क्योंकि आपने ना पैसेंजर्स को कैरी करना होता है। ये अपने पैसेंजर्स का बहुत ख्याल रखते हैं, ये चाहते हैं कि आदमी पूरी तरह फिट हो। उसके बाद होगा आपका पुलिस चेक जब आप अप्लाई करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो पुलिस के ये जो है अथॉरिटी है एन जेड टी ए जो न्यूज़ीलैंड की, जहाँ पे आपके लाइसेंस बनते हैं। तो यहाँ पे एक ए कंपनी है, दूसरी है V T N Z company. दो कंपनियों में जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो वो जो प्रक्रिया है उसमें आपका पुलिस चेक होगा कि आपके ऊपर कोई क्रिमिनल केस तो नहीं है, या फिर आपने कोई ऐसा तो नहीं किया कि आपके पैसेंजर्स को आपसे ख़तरा हो सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स तो हैं, उसके बाद ही आपको लाइसेंस मिलेगा। लेकिन लाइसेंस टैक्सी का लेने से पहले ना हो सकता है कि अब चेंज हो गया, मुझे लगता है सेम ही होगा। आपको पी इंडोर्समेंट, पैसेंजर इंडोर्समेंट लेनी पड़ती है, उसके लिए आपको स्कूल भी जाना पड़ता है ताकि आपको पी इंडोर्समेंट मिल सके। उसके बाद ही आप लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं। पी इंडोर्समेंट में क्या होता है कि आपको बताते हैं कि पैसेंजर के साथ कैसे व्यवहार करना है, अगर कोई डिसेबल पैसेंजर है तो उसके साथ उसको कैसे उसकी हेल्प करनी है। अगर कोई पैसेंजर, क्योंकि यहाँ पे ना कई बार गाइड डॉग भी आपके साथ ट्रैवल करते हैं, तो गाइड डॉग के साथ अगर आप कोई ट्रैवल कर रहा है तो उसके लिए आपको गाड़ी में एक ब्लैंकेट वगैरह रखना होता है और आप लीगली उसको इनकार नहीं कर सकते डॉग साथ में लाने के लिए। ये तो हो गई बात आप इंडिया के लाइसेंस पे चला सकते हैं या नहीं, और आपको कौन-कौन सी रिक्वायरमेंट है जब आप न्यूज़ीलैंड में आएंगे। अगर आप टैक्सी का काम करना चाहते हैं या ऑस्ट्रेलिया में आएंगे, न्यूज़ीलैंड ऑस्ट्रेलिया के ऑलमोस्ट सेम रूल्स हैं और यूके के भी सेम रूल हैं, क्योंकि ये अभी भी जो ब्रिटिश सरकार है उसके अंडर ही माना जाता है न्यूज़ीलैंड ऑस्ट्रेलिया को। और इनके जो पूरे के पूरे कानून हैं, मोस्टली जो यूके के कानून हैं वही फॉलो करते हैं। अब बात करते हैं कि कितने पैसे आप कमा सकते हैं टैक्सी के काम में। मैंने भी, मुझे समझ लीजिए आठ नौ महीने हो गए हैं काम शुरू किए हुए। फुल टाइम नहीं मैं कर सकता, क्योंकि फुल टाइम अगर करूँगा तो मैं जॉब प्रेफर करूँगा टैक्सी के काम के ऊपर से। अगर आपके पास न्यूज़ीलैंड की एजुकेशन है, आपके पास अच्छी जॉब है, तो आप जॉब से जो है ना आप अच्छे पैसे कमा सकते हैं। मैं छोटी सिटी की बात कर रहा हूँ, मैं रहता हूँ छोटे शहर में।
हेस्टिंग नेपियर जो है इतना बड़ा नहीं है, छोटा सा जो शहर है दोनों साथ साथ में ही है। यहाँ पे पॉपुलेशन कम है, टूरिस्ट आते हैं और न्यूज़ीलैंड में मोस्टली लोगों के पास गाड़ी है। टैक्सी में आपको पैसे बनते हैं जब सैटरडे नाइट या फ्राइडे नाइट को आ, लोगों ने यहाँ के ड्रिंक की होती है तो लीगली वो ड्राइव नहीं कर पाते, तो उनको टैक्सी बुक करनी ही पड़ेगी। अगर आप पूरी रात ड्राइव कर सकते हैं सैटरडे नाइट को, फ्राइडे नाइट को पूरी रात ड्राइव कर सकते हैं और ड्रंक पीपल के साथ डील कर सकते हैं, कंफर्टेबल फील करते हैं, तो आप उस रात को 400 से 500 डॉलर तक कमा सकते हैं सैटरडे नाइट को। क्योंकि मैंने सैटरडे नाइट एक या दो बार चलाई होगी, उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, ये वर्थ नहीं करता। और मेरी फैमिली है, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो वो भी कहते हैं कि नहीं पापा रात को नहीं चलानी। बीवी भी यही कहती है कि आप घर आ जाइए, थोड़ा रिस्क है। रिस्क वैसे कुछ भी आज तक मेरे साथ ऐसी अनहोनी घटना नहीं हुई, कुछ टैक्सी ड्राइवर्स के साथ हुई है जिन्हें मैं पर्सनली जानता हूँ, लेकिन ऊबर में अभी तक कुछ नहीं हुआ मेरे। मैं ऊबर चलाता हूँ और हेस्टिंग टैक्सी में कुछ लोगों के साथ हुआ है अनसुखामी घटना। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर सैटरडे नाइट आप चला सकते हैं तो 400 से 500 न्यूज़ीलैंड डॉलर 15 से 20 हज़ार तक, लेकिन आपको पूरे 13 घंटे लगाने होंगे। लीगली आप 13 घंटे चला सकते हैं टैक्सी। अदरवाइज़ जैसे कि वीक डेज मैं चलाता हूँ 15 से 20 घंटे, एग्जाम्पल के तौर पर लेके चलिए। छोटा शहर है और कई बार तो घंटे यहाँ पे ना तेईस डॉलर के तकरीबन घंटों की जो है ना मिनिमम वेज है, कई बार तो उतने भी नहीं बनते। कई बार अगर आपका लक अच्छा है तो ठीक ठीक बन जाते हैं सौ से डेढ़ सौ डॉलर जो अगर आप दस घंटे चलाते हैं, सौ से डेढ़ सौ डॉलर की <laughs> मेरी एवरेज आई है। यानी कि अगर मैं कहीं पे काम करूँ ना तो दो सौ डॉलर तक वहाँ पे दस घंटे का 230 डॉलर तक बन जाएगा, क्योंकि तीस डॉलर टैक्स चला गया तो 200 डॉलर आपको वापस मिल जाएगा। जब आप टैक्सी चलाते हैं तो आपका खर्चा भी बहुत होता है, क्योंकि गाड़ी जब चलती है तो इसके किलोमीटर बहुत जल्दी आप होते हैं और जब जैसे जैसे चली जाएगी इसकी कीमत कम होती जाएगी। टायर आपके जल्दी आपको बदलाने पड़ते हैं। सर्विस के दस हज़ार किलोमीटर के बाद जो सर्विस होनी होती है पता ही नहीं चलता कब दस हज़ार किलोमीटर निकल गया। दो महीने में तो सर्विस ड्यू हो जाती है, तो खर्चा आपको काफ़ी करना पड़ता है। और गाड़ी को जो डी जो कीमत कम होती है वो डिफरेंट बात, तेल भी आपको अपनी पॉकेट से डलवाना होता है। इतना ज़्यादा बड़े शहरों में अगर आप ऑकलैंड वेलिंगटन में चलाते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो बड़े शहर हैं या मेलबर्न मेलबर्न है या सिडनी है ऑस्ट्रेलिया में, वहाँ पे चलाते हैं तो आपको अच्छे पैसे बन जाते हैं। मैंने एक दो ड्राइवर से वहाँ पे बात की थी ये वीडियो बनाने से वो पहले, तो वो कहते हैं कि 300 से 400 डॉलर जो हैं वो निकाल रहते हैं टोटल जो है। उसके बाद उनका जो तेल का लगा लो, समझ लो 200 से 250 जो है क्लियरली अपनी पॉकेट में डाल देते हैं बड़े शहरों में। अगर छोटे शहर में जैसे मैं हूँ तो यहाँ पे आपको इतना ज़्यादा टैक्सी का काम नहीं है।
आप सोच रहे होंगे कि मैं शहर में क्यों, मैं क्यों नहीं बड़े शहर में चले जाता। भाई मैं टैक्सी इसलिए चला रहा हूँ क्योंकि मुझे थोड़े बहुत पैसे चाहिए ताकि मेरा जीवन चलता रहे जब तक मैं जॉब पे वापस नहीं चला जाता या फिर मुझे यूट्यूब से इनकम नहीं आ जाती। और साथ ही साथ मैं अपने छोटे बच्चों का भी ख्याल रख रहा हूँ और फैमिली, क्योंकि यहाँ पे ना माँ बाप, दादा दादी, चाचा चाची सभी इंडिया में रह जाते हैं। अगर आपके जो फ्रेंड हैं, रिश्तेदार भी हैं, तो वो भी काम पे जाते हैं, तो आपको अपने बच्चे खुद ही संभालने होते हैं या फिर आप यहाँ पे दो महीने से किंडरगार्टन शुरू कर सकते हैं। वो हम नहीं करना चाहते। हम चाहते हैं कि हमारी जो डॉटर है तीन या चार साल की हो पहले घर पे ही, उसके बाद ही जाएं। तो इसीलिए भी मैंने जॉब छोड़ी है। दूसरा मेरे पास अब समय है, मैं बुक्स पढ़नी जो चाहता था वो कर रहा हूँ, जो मुझे अच्छा लगता था। मैंने अपने आप को भी टाइम दिया, अपनी फैमिली को टाइम दिया, अपने बच्चों को, इसीलिए। पर मुझे यहाँ पे रहना, देखिए कितनी शांति है। अभी सिर्फ एक लड़की यहाँ से गुजरी जो कि वॉकिंग कर रही थी, सड़क पे कुछ गाड़ियाँ गुजर रही हैं, अदरवाइज़ कितना क्वाइट है। मुझे ऐसा ही माहौल अच्छा लगता है, बड़े शहर नहीं मुझे अच्छे लगते। मुझे शांति अच्छी लगती है, कुदरत अच्छी लगती है, कुदरत के रंग अच्छे लगते हैं। तो इस वीडियो में मैं बस यही बताना चाहता था कि कितने पैसे बन जाते हैं। बड़े शहरों में टैक्सी में पैसे बनते हैं, कोई डाउट नहीं है, लेकिन खर्चा भी बहुत है। आपकी गाड़ी भी जो पंद्रह बीस हज़ार डॉलर समझ लीजिए दस पंद्रह लाख की आप लेकर लेते हैं, वो बाद में दो तीन साल में ही वो दो या तीन लाख की रह जाती है, वो भी आपके पैसे कम होते हैं और काफ़ी कुछ आपकी पॉकेट से भी जाता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आपको कैसा लगा वीडियो और कैसी लगी ये लोकेशन, अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे पूछ लेना। अगर मैंने कुछ नहीं बताया या कुछ गलत बताया हो, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, तो कमेंट करके मुझको करेक्ट कर देना। आपके लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।